दोस्तों, अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी CSC के माध्यम से राशन कार्ड बनाने वाली आईडी लेना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में बताएंगे कि आप सभी किस प्रकार से CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी ले सकते हैं, क्योंकि ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी में बहुत सारी सर्विसेज होती हैं जिसमें कि आप सभी काम करके काफ़ी अच्छी इनकम को जनरेट कर सकते हैं। काफ़ी सारे CSC VLE ने पहले रजिस्ट्रेशन किया था, लेकिन बहुत से VLE को इसकी आईडी मिल गई थी और बहुत से VLE ऐसे थे जिनको ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी नहीं मिल पाई थी। तो वो किस प्रकार से अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे ताकि उन सभी को भी CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी मिल जाए, उसका रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है आइए जानते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी को CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी व पासवर्ड लेने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर कंप्यूटर में कोई सा भी एक ब्राउज़र आप ओपन करेंगे और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है CSC e district registration। ठीक है, इस प्रकार से आप सर्च करेंगे CSC e-district registration तो आप सभी की स्क्रीन पर फर्स्ट लिंक आ जाएगा C S C cloud dot in. आपको इसी वाले लिंक पर क्लिक करना है। ठीक है, C S C e district Uttar Pradesh. जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आप सभी के सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और इस आईडी से आप कौन-कौन सी सर्विसेज में काम कर सकते हैं इसके बारे में यहाँ बताया गया है। जैसे कि आप यहाँ से Birth Certificate बना सकते हैं। हालांकि अभी जो है e-district id में Birth Certificate की सर्विस को डिसेबल कर दिया गया है, Birth Certificate सर्विस को हटा दिया गया है e-district id के अंदर। बाकी इसके अलावा बाकी सारे काम हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर आप सभी जो है कास्ट सर्टिफिकेट बना सकते हैं और डोमिसाइल सर्टिफिकेट बना सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप सभी जो है ये डेथ सर्टिफिकेट नहीं बना पाएंगे, बर्थ और डेथ का सर्विस यहाँ से हटा दिया गया है। हाँ, हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट भी आप सभी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं लोगों के लिए और इनकम सर्टिफिकेट आप यहाँ से बना सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप सभी यहाँ से हैसियत प्रमाण पत्र जो होता है सर्टिफिकेट वो बना पाएंगे और भूलोक सर्टिफिकेट आप निकाल सकते हैं, भूलोक की जो खतौनी होती है, नकल होती है, उसको आप निकाल सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप सभी यहाँ से राशन कार्ड की सर्विस में काम कर सकते हैं। काफ़ी सारी सर्विसेज है जिसमें कि आप सभी काम करके काफ़ी अच्छी इनकम को जनरेट कर लेते हैं और यही एक वजह है जिसके कारण काफ़ी सारे लोग जो है CSC के द्वारा e-district id को लेना चाहते हैं, क्योंकि CSC के माध्यम से e-district id आप सभी को बिल्कुल फ्री में दी जाती है। अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी से लेते हैं तो आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये सिक्योरिटी डिपॉजिट ये वगैरह वगैरह आपको जमा करना पड़ता है। लेकिन अगर आपके पास CSC ID है, CSC VLE है तो आपको ये आईडी बिल्कुल फ्री में दी जाती है। तो इस आईडी को कैसे लेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, अब इसके बारे में जानते हैं। नीचे आएंगे थोड़ा सा तो यहाँ पर देख सकते हैं registration district list for CSC governance services India limited. Uttar Pradesh के कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में सर्विस अवेलेबल है उसकी डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, इन डिस्ट्रिक्ट से के रहने वाले हैं, तो फिर आप सभी जो है बहुत ही आसानी से CSC के माध्यम से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी पासवर्ड ले सकते हैं।
रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप सभी को यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट। आप एक बार इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी CSC आईडी से ये ऑटोमेटिक आपकी इन्फॉर्मेशन फैच करेगा और आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से डिटेल्स आ जाएगी। प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको e-district id लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन दिखाई देता है। पहला ऑप्शन है रूरल, सेकंड ऑप्शन है अर्बन। अगर आप गांव के रहने वाले VLE हैं तो आप रूरल का सिलेक्शन करेंगे और अगर आप शहर के रहने वाले हैं तो फिर आपको अर्बन का सिलेक्शन करना है। इसके बाद फिर यहाँ पर आप सभी अपना नाम डालेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी यहाँ डालेंगे। ध्यान रहे जो CSC में आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी है वही मोबाइल नंबर आप यहाँ डालें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे आपका स्टेट ऑटोमेटिक सेलेक्टेड रहेगा। अब यहाँ से जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप यहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे। जो भी आपका ब्लॉक है फिर आप यहाँ से अपने ब्लॉक का सिलेक्शन करेंगे इस प्रकार से। और इसका फिर अपना जो भी ग्राम पंचायत है ग्राम पंचायत का सिलेक्शन करेंगे, विलेज का सिलेक्शन करेंगे। और फिर यहाँ पर नीचे पूछ रहा है are you already registered and working e-district service UP, क्या आप ऑलरेडी किसी और कंपनी से डिस्ट्रिक्ट आईडी लेकर काम कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो यस पे क्लिक करके उसकी डिटेल आपको देनी होगी। अगर आप नहीं कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम आईडी लेना चाह रहे हैं तो फिर आपको नो पर ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद फिर नीचे आपको एक बटन दिखाई देगा सबमिट का। सबमिट वाले बटन पे जब आप क्लिक करते हैं तो ये आपको सीधा रीडायरेक्ट करेगा आपके CSC पेमेंट पेज पे, जहां पर आपके CSC वॉलेट से एक रुपये अठारह पैसे का पेमेंट होगा, ठीक है। और पेमेंट कर जाने के बाद आपको एक स्लिप मिल जाएगी और आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, उसको आप नोट करके रख लेंगे। लगभग एक हफ्ते से एक महीने के अंदर आपकी आईडी को बनाकर आपके ईमेल पर आपका जो ई डिस्ट्रिक्ट का क्रेडेंशियल है वो भेज दिया जाता है। किसी कारणवश अगर आपका आईडी नहीं मिल पाया, किसी कारणवश आपका यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो इस मामले में आप अपने CSC डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से बात कर सकते हैं। अगर आपका CSC डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आपकी बात को नहीं सुनता है, इग्नोर करता है, तो उसकी भी कंप्लेंट आप सभी अपने स्टेट लेवल के जो अधिकारी होते हैं वहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से डिस्ट्रिक्ट आईडी ले सकते हैं। और जिन लोगों का डिस्ट्रिक्ट नहीं शो कर रहा था तो या उन लोगों के डिस्ट्रिक्ट में CSC के द्वारा जो है e-district id प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है, तो उस केस में वो किसी और प्राइवेट कंपनी से ले सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में या आपके स्टेट में CSC e-district नहीं प्रोवाइड कर रही है तो फिर CSC कहाँ देगी, ठीक है। तो फिर आपको किसी और के थ्रू ही लेना पड़ेगा। लेकिन जिन जिन से स्टेट में या जिन जिन से डिस्ट्रिक्ट में CSC ने ये सर्विस दे रही है VLE को, तो वहाँ फ्री कॉस्ट मिल रहा है, आप पहले चेक करें और ले सकते हैं। आईडी आपको फ्री में दी जाती है। अगर इसके लिए कोई आपसे पैसे की मांग करता है, CSC के कोई भी कर्मचारी, CSC का कोई भी डीएम पीएम, तो फिर उसकी शिकायत आप सीधा जो है कंप्लेंट कीजिए और एक प्रूफ भी ले लीजिए कि हाँ आप आपसे इतना अमाउंट मांग रहा था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसे समझ गए हैं। चलिए मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा।